हेलो फ्रेंड, मैं अमित कुमार आज आपके लिए welding shop इंट्रोडक्शन और वेल्डिंग टूल का विस्तृत वर्णन करने के लिए अपना ये वीडियो लेकर आया हूँ। वीडियो को शुरू से आखिरी तक देखिए ताकि वीडियो में मिलने वाली सभी महत्वपूर्ण जानकारी आप तक पहुँच सकें। साथ ही मेरे channel triple one technical education को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे आने वाले टेक्निकल वीडियो आप तक आसानी से पहुँच सकें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं अपने इस वीडियो के बारे में बताना चाहता हूँ। इस वीडियो में मैं welding shop से संबंधित तकनीकी जानकारी दे रहा हूँ। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले welding shop में इंट्रोडक्शन में वेल्डिंग कर्मशाला क्या कहलाती है तो इसके बारे में हम जानेंगे। वेल्डिंग कर्मशाला वह स्थान है जहां हम एक ही धातु के दो भागों को वेल्डिंग से जोड़कर धातु के समान गुण वाले जोड़ बना सकते हैं। यह वेल्डिंग की परिभाषा हुई, अथवा इसे इस तरह से भी कह सकते हैं, वेल्डिंग वह विधि है जिसमें ताप और दाब अथवा दोनों के प्रयास या प्रयोग से धातु के समान गुण वाला जोड़ बनाया जा सकता है। अब इसी क्रम में वेल्डिंग के उपयोग कहाँ-कहाँ होते हैं इसके बारे में भी जान लेना आवश्यक है। तो अगला जो पॉइंट है वह है वेल्डिंग के उपयोग। इंजीनियरिंग कार्य जैसे वायुयान, रॉकेट, ऑटोमोबाइल, रेलवे, समुद्री जहाज आदि की मरम्मत, निर्माण कार्य किए जाते हैं। अब इसी क्रम में जो अगला पॉइंट है वह है वेल्डिंग में प्रयोग प्रमुख विधियां, अर्थात Welding में कौन-कौन सी विधियों का प्रयोग किया जाता है। तो इसी क्रम में जो सबसे पहला नाम आता है वह है ताप ऊष्मा Welding. तो इसके अंतर्गत मुख्यतः चार प्रकार की Welding आती हैं। पहली है gas welding, दूसरी है विद्युत धारा Welding, तीसरी है रसायन Welding और चौथी है इलेक्ट्रॉन Welding. अब अगला जो प्रोसेस आता है वह है दाब के आधार पर Welding. इसमें मुख्यतः दो प्रकार की Welding प्रयोग की जाती है। पहली है forge welding और दूसरी है संगलक Welding. अब जो अगली प्रक्रिया है वह है पूरक पदार्थ के आधार पर Welding. इसमें भी दो प्रमुख विधियां हैं। पहला है फ्यूजन Welding और दूसरा है फोर्जन Welding. अब जो अगला स्टेप है वह है Welding के उपयोगी औजार एवं उपकरण। तो इसमें जो सबसे पहला नाम जो आता है वह है ऑक्सीजन सिलेंडर। ऑक्सीजन सिलेंडर। तो ऑक्सीजन सिलेंडर, यह सिलेंडर मिश्रित धातु इस्पात का बनाया जाता है। सिलेंडर में 15 एमपीए दाब तथा 20 डिग्री सेल्सियस पर ऑक्सीजन भरी जाती है। सिलेंडर की लंबाई दशमलव आठ मीटर से एक दशमलव चार मीटर तक होती है। सिलेंडर की चादर की मोटाई 6 मिलीमीटर से 10 मिलीमीटर तक रखी जाती है। सिलेंडर का भार 30 केजी से 70 केजी के बीच में होता है। तो ये है ऑक्सीजन सिलेंडर। अब इसके बारे में आगे जानकारी लेते हैं। सिलेंडर के आधार में वर्ग के आधार का एक छल्ला लगाया जाता है और ऊपरी भाग में एक बल्ब लगा होता है जिसके ऊपर एक रक्षक टोपी लगी हुई होती है। ऑक्सीजन की सप्लाई को सुनिश्चित करने के लिए प्रयोग किए जाते हैं। सिलेंडर में अत्यधिक दाब से सुरक्षा के लिए सुरक्षा प्लग का प्रयोग किया जाता है। बल्ब के सभी भाग पीतल के बने होते हैं। Welding करते समय रेगुलेटर सॉरी दाब रेगुलेटर बल्ब का भी प्रयोग किया जाता है। अब यहाँ पर हम ऑक्सीजन सिलेंडर के बारे में थोड़ा फिगर के माध्यम से समझेंगे। आपकी स्क्रीन पर सामने एक ऑक्सीजन सिलेंडर दर्शाया गया है। सबसे ऊपरी भाग रक्षक टोपी है। यह बल्ब सुरक्षा युक्ति और फिल्टर आदि के सुरक्षा के लिए प्रयोग की जाती है। नीचे है सुरक्षा युक्ति, उसके नीचे फिल्टर, रंध्र पदार्थ, एसीटोन, एसिटिलीन और नीचे है सुरक्षा प्लग और सबसे नीचे आ वर्गाकार आधार बना हुआ भाग। सुरक्षा प्लग के बारे में बता दें कि सुरक्षा प्लग का प्रयोग उस दशा में किया जाता है जब अत्यधिक मात्रा में सिलेंडर के अंदर ऑक्सीजन भर जाए तो सुरक्षा प्लग के द्वारा यह अतिरिक्त ऑक्सीजन स्वतः ही बाहर निकल जाती है। अब इसी क्रम में अगला जो टूल है वह है टॉर्च या ब्लो पाइप। टॉर्च का प्रयोग ऑक्सीजन तथा एसिटिलीन गैस को उचित अनुपात में मिश्रण को जलाने वाली औजार के रूप में प्रयोग किया जाता है। मिश्रण 50 मीटर प्रति सेकंड से 180 मीटर प्रति सेकंड की गति से नोजल से बाहर आता है। टॉर्च या ब्लो पाइप को मुख्यतः दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला है निम्न दाब टॉर्च और दूसरा है उच्च दाब टॉर्च। तो ये तो हो गई टॉर्च के बारे में जानकारी। अब टॉर्च को हम फिगर के माध्यम से समझते हैं। आपके स्क्रीन पर एक टॉर्च का फिगर दर्शाया गया है। सबसे पहले जो ऊपरी बल्ब होता है यह है ऑक्सीजन बल्ब। एक नली के द्वारा ऑक्सीजन को इसमें प्रवाहित किया जाता है। यह है ऑक्सीजन नली। नीचे हम आते हैं, अगली जो ट्यूब है वह है एसिटिलीन गैस की नलिका। अब इसी में एक <clears throat> टॉर्च टिप भी लगी होती है जिससे ऑक्सीजन और एसिटिलीन मिश्रित अवस्था में बाहर निकलते हैं। इसमें मुख्यतः तीन भाग होते हैं। पहला है एसिटिलीन, कटाई, ऑक्सीजन और एसिटिलीन वाला भाग। तो ये हुई आपकी टॉर्च या ब्लो पाइप।
अब अब इसी क्रम में जो अगला भा अगला टूल्स है वह है transformer. Transformer welding set machine. Transformer welding set machine प्रत्यावर्ती धारा एसी welding सप्लाई की दशा में ट्रांसफार्मर का प्रयोग किया जाता है। ट्रांसफार्मर 220 वोल्ट से 440 वोल्ट सप्लाई को 80 वोल्ट से 100 वोल्ट में परिवर्तित कर देता है। धारा को नियंत्रित करने के लिए स्विचों, प्लगों का प्रयोग किया जाता है। Welding करते समय आवश्यकता अनुसार भिन्न भिन्न मान की धारा को प्रभावित किया जा सकता है। अब यहाँ पर एक welding मशीन का फिगर के माध्यम से दर्शाते हैं। यह सामने स्क्रीन पर welding मशीन है। नियंत्रित स्विच, नियंत्रित स्विच, हुक बोल्ट, हैंडल, पहिया, यह है ट्रांसफार्मर welding सेट मशीन। अब अगला जो टूल्स है वह है मुख परिरक्षक। मुख परिरक्षक या फेस शील्ड, इसे फेस शील्ड भी बोलते हैं। इसे welding परिरक्षक या फेस शील्ड भी कहा जाता है। यह ऊष्मा के प्रति ऊष्मा रोधक होता है। कठोर फाइबर प्लास्टिक का बनाया जाता है। फेस पर गहरे काले रंग का शीशा लगा हुआ होता है, जिसकी सहायता से welding कार्य के आने पर, welding कार्य में आने पर अल्ट्रावायलेट किरणों से आँखों का बचाव होता है। अब यहाँ पर एक मुख परिरक्षक या फेस शील्ड का फिगर दर्शाया गया है। इसमें ऊपर है बेल्ट, सामने गहरे काले रंग का शीशा, पैच, ऊष्मा रोधक फाइबर प्लास्टिक का कवर। तो यह है मुख परिरक्षक। अब इसी क्रम में जो अगला जो पॉइंट है वह है फेस चश्मा या फेस गूगल।
यह भी मुख परिरक्षक की भांति प्रयोग होने वाला टूल है, जिसकी सहायता से हम आँखों में लगने वाले अल्ट्रावायलेट किरणों से आँखों की सुरक्षा करते हैं। इसे हम फिगर के माध्यम से देख सकते हैं। यह आपके सामने एक गूगल का फिगर दर्शाया गया है। इसमें आगे के भाग में गहरे काले रंग के शीशे लगे होते हैं और एक बेल्ट की सहायता से हम इसे हेलमेट या आँखों पर या हेड में फिट कर सकते हैं। अब इसी क्रम में अगला जो टूल्स है वह है electrode holder. Electric holder, electrode holder electrode को आसानी से पकड़ने वाली युक्ति है, जिसमें दो जबड़े होते हैं, एक चल जबड़ा और दूसरा स्थायी जबड़ा। इन दोनों जबड़ों के मध्य इलेक्ट्रोड को पकड़ा जाता है। हैंडल कुचालक पदार्थ का बनाया जाता है जो उच्च तापमान को आसानी से सहन कर सकने वाला होता है। इलेक्ट्रोड के मध्य एक स्प्रिंग लगा होता है जो इलेक्ट्रोड को जोड़ने, जोड़ों को, सॉरी, जबड़ों को मध्य दबाया जा, दबाने में मदद करता है। अब यहाँ पर एक इलेक्ट्रोड के फिगर दर्शाया गया है। ये इलेक्ट्रोड होल्डर है। इसमें ऊपरी भाग चल जबड़ा, निचला जबड़ा स्थिर जबड़ा, पैच, स्प्रिंग और यह है हैंडल। यह है इलेक्ट्रोड होल्डर। अब इलेक्ट्रोड होल्डर के बाद अगला जो पॉइंट है वह है welding cable. Welding cable welding machine में विद्युत परिपथ पूर्ण करने के लिए वेल्डिंग केबल का प्रयोग किया जाता है। वेल्डिंग केबल लचीली होती है। केबल के बीच में कई तांबे के तार होते हैं। इसके ऊपर कागज या रबर की परत लगी हुई होती है। केबल जलरोधी तथा टिकाऊ होती है। अब यहाँ पर एक केबल का फिगर है।
Welding केबल ऊपर तांबे के तार, धागा, प्लास्टिक का कवर, रबर का कवर, कागज़ की परत। यह आपके सामने स्क्रीन पर welding केबल को दर्शाया गया है। अब इसी क्रम में जो अंतिम टूल है वह है chipping hammer. Chipping hammer welding में प्रयोग होने वाला एक आवश्यक हथौड़ा है, जिसकी सहायता से हम welding में आने वाले मैल या स्लेज को स्लेज को आसानी से हटा सकते हैं। इसमें एक भाग नुकीला तथा दूसरा भाग समतल होता है। अब हम फिगर के माध्यम से इसको देखेंगे। यह एक चिपिंग हैमर है। ऊपरी सतह समतल सतह है, निचला भाग नुकीला पृष्ठ है। यह तारदार दस्ता है, इसे चिपिंग हैमर बोलते हैं। फ्रेंड, ये welding इंट्रोडक्शन एवं welding tools के बारे में प्रमुख टूल्स की विस्तार पूर्वक जानकारी हुई। अब आप मेरे इस channel triple one technical education को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए, ताकि मेरे आने वाले technical education से संबंधित वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके।